राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं और बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ आज गंगा सप्तमी पर गंगा जी की कथा, गंगा जी के अवतरण की कथा, किस प्रकार गंगा जी धरती पर आई। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि आप हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकें। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। बंधुओं, आप सभी जानते हैं कि गंगा जी का हमारे जीवन में क्या महत्व है। बंधुओं, गंगा जी की कथा गंगा सप्तमी पर सुनने मात्र से आपके सभी पापों का नाश हो जाएगा, आपके पुण्य कर्म संचित होंगे। बंधुओं, गंगा जी की इस कथा को पूरा सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय गंगा मैया जरूर लिखें। बंधुओं, गंगा नदी को देवी के रूप में माना जाता है और देवी के रूप में पूजा जाता है। श्री गंगा जी को हिंदुओं की सबसे पवित्र नदी माना जाता है, जो मानव के हर पाप को धो देती है। शास्त्रों के अनुसार वैसाख मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को ही गंगा जी स्वर्ग लोक से शिव शंकर जी की जटाओं में पहुंची थी, इसलिए इस दिन को गंगा जयंती और गंगा सप्तमी के रूप में मनाया जाता है। कहते हैं कि स्वर्ग से उतरकर शिव जी की जटाओं में समाने के कारण यह था कि पृथ्वी उनका तेज वेग नहीं सहन कर सकती थी, इसलिए उन्होंने पहले शिवजी भगवान की जटाओं में अपना स्थान बनाया। इसके बाद शिवजी ने गंगा जी को धरती पर छोड़ा, इसलिए ही इस दिन को गंगा जयंती के नाम से जाना जाता है। जिस दिन गंगा जी की उत्पत्ति हुई वह दिन गंगा जयंती वैशाख शुक्ल सप्तमी, और जिस दिन गंगा जी पृथ्वी पर अवतरित हुई वह दिन गंगा दशहरा ज्येष्ठ शुक्ल दशमी के नाम से जाना जाता है। गंगा सप्तमी के दिन गंगा जी में डुबकी लगाने से मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं और मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि इस दिन गंगा पूजन से सभी तरह के मांगलिक दोष दूर हो जाते हैं।
और जिन मनुष्यों को मांगलिक दोष होते हैं, उन्हें गंगा स्नान से विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। यदि गंगा सप्तमी पर गंगा जी का पूजन विधि विधान से किया जाए तो कोटि गुना फल प्राप्त होता है। वैसे तो गंगा जी में स्नान का अपना अलग ही महत्व है, लेकिन इस दिन अर्थात गंगा सप्तमी के दिन स्नान करने से मनुष्य सभी दुखों से मुक्ति पा जाता है। गंगा सप्तमी पर गंगा जी में स्नान करने से मनुष्य के दस तरह के पापों का हरण होकर अंत में उसे मुक्ति मिलती है। इस दिन दान पुण्य का विशेष महत्व है। गंगा जी हिंदुओं की आस्था का प्रतीक हैं और अनेक धर्म ग्रंथों में गंगा जी के महत्व का वर्णन आता है। गंगा नदी के साथ अनेक पौराणिक कथाएं जुड़ी हैं जो श्री गंगा जी के संपूर्ण अर्थ को परिभाषित करने में सहायक हैं। कहा जाता है कि गंगा जी का जन्म भगवान विष्णु के पसीने की बूंदों से हुआ। गंगा जी के जन्म की कथाओं में और भी कई कथाएं प्रचलित हैं। गंगा जी का जन्म ब्रह्मदेव के कमंडल से हुआ। एक मान्यता है कि वामन रूप में राक्षस बलि से संसार को मुक्त कराने के बाद ब्रह्मदेव ने भगवान विष्णु के चरण धोए और इस जल को अपने कमंडल में भर लिया। और एक अन्य कथा के अनुसार जब भगवान शिव ने नारद मुनि ब्रह्मदेव भगवान विष्णु के समक्ष गाना गाया तो इस संगीत के प्रभाव से भगवान विष्णु का पसीना बहकर निकलने लगा, जिसे ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में भर लिया और इसी कमंडल के जल से गंगा जी का जन्म हुआ। स्कंद पुराण, वाल्मीकि रामायण आदि ग्रंथों में गंगा जन्म की कथा वर्णित है। कपिल मुनि के श्राप से सूर्यवंशी राजा सगर के साठ हजार पुत्र जलकर भस्म हो गए। तब उनके उद्धार के लिए राजा सगर के वंशज भगीरथ ने घोर तपस्या की। वे अपनी कठिन तपस्या से मां गंगा को प्रसन्न करने में सफल रहे और उन्हें धरती पर लेकर आए। गंगा जी के स्पर्श से ही सगर के साठ हजार पुत्रों का उद्धार हो सका। शास्त्रों के अनुसार गंगा जी को मोक्षदायिनी कहा जाता है।
गंगा जी के किनारे पर कुंभ पर्व, गंगा दशहरा, पूर्णिमा, मकर संक्रांति और भी कई मेले लगते हैं। गंगा जी में स्नान करने से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। लोग गंगा घाटों पर पूजा अर्चना करते हैं, यज्ञ करते हैं और वहां बैठकर भगवान का स्मरण करते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि गंगा जी के किनारे बैठकर यदि दान पुण्य, यज्ञ, तप, प्रभु स्मरण अधिक से अधिक किया जाए तो उसका कोटि गुना फल मनुष्य को प्राप्त होता है। पौराणिक कथा के अनुसार गंगा जी को जाह्नवी भी कहा जाता है। गंगा जी को जाह्नवी क्यों कहा जाता है, इस संबंध में भी एक कथा प्रचलित है। इसके अनुसार एक बार गंगा जी तीव्र गति से बह रही थी। उस समय जह्नु भगवान के ध्यान में लीन थे। उस समय गंगा जी भी अपनी गति से बह रही थी। उस समय जह्नु ऋषि के कमंडल और अन्य सामान भी वहीं पर रखे हुए थे। जिस समय गंगा जी जह्नु ऋषि के पास से गुजरी तो वह उनका कमंडल और अन्य सामान भी अपने साथ बहा ले गई। जब जह्नु ऋषि की आंख खुली तो अपना सामान ना देख वे क्रोधित हो गए। उनका क्रोध इतना गहरा था कि अपने गुस्से में वे पूरी गंगा को पी गए। जिसके बाद भगीरथ ऋषि ने जह्नु ऋषि से आग्रह किया कि वे गंगा जी को मुक्त कर दे। जह्नु ऋषि ने भगीरथ ऋषि का आग्रह स्वीकार किया और गंगा जी को अपने कान से बाहर निकाला। जिस समय यह घटना घटी थी उस समय वैसाख मास की सप्तमी तिथि थी, इसलिए इस दिन से गंगा सप्तमी मनाई है। इस दिन को गंगा जी का दूसरा जन्म माना गया और कहा जाता है कि जह्नु की कन्या होने के कारण ही गंगा जी को जाह्नवी कहते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। आज गंगा सप्तमी पर गंगा जल से स्नान करें और साथ ही इस कथा को सुनने के बाद गंगा जी की आरती भी जरूर सुनें। धन्यवाद।